हलो रूर्वन वल्कम तो वीडियो और मेरा नाम है मंत्रवीदी और आज तारीख है 12 नवंबर और आज हम पढ़ेंगे 12 नवंबर के करेंट अफेर्स तो कल जो कुछ भी खटा उस सारी चीजों को हम आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं पहला कॉश्चिन है राष्ट्री शिक्षा दिवस के सारी को मनाया जाता है आठ नौ दस या फिर ग्यार नाम पर इसका आंसर जानेंगे उसके पहले अगर आपने मेरा टेलीग्राम चैनल अभी तक जॉइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पे जाकर सर्ज कीजिए आड डरिट ग्यार नौमब्र को राष्ट्री सिक्षा दिवस मनाया जाता है मैं इसे शौर्ट्स भी बनाया था्ट्री मौलाना अबॉलकल्णा माजद जी का जन्र दिवस होता है आज के इसी लिए ये दिवस highos मनाया जाता है नेशनल से राष्ट्री सिक्षा दीवस 2008 में यह प्रेस में 35 वर्स के आयू में वो Congress के President भी बन गये थे IIT की स्थापना करने में उनका मात्तपूर्ण योगदान है University विश्विद्दालय अनुदान आयोग University Grants Commission बनाने में उनका मुखा आयोग है इसके अलावा ये भी काफी important fact है कि 15 नवंबर से जन जाती ये गौरब दिवस मनाया जाएगा मंत्री मंडल ने 15 नवंबर को जन जाती ये गौरब दिवस के रूप में मनाने की मंजूरी दी है 15 नवंबर को चुना गया है क्योंकि ये तारीक श्री बिर्शा मुंडा की जैनती का प्रतीक है जिनने देश भर के आदिवासी समुदायों द्वारा भगवान के रूप में सम्मानित किया जाता है साथ ही साथ जन जाती ये गौरफ दिवस बहादूर आदिवासी चौतधा सेनानियों और देश के लिए उनके बलिदान को समर्पित है सांस्कृतिक वीरासत के संरक्षन और वीरता आतित्य और राश्री गौरफ के भारती मुल्यों को बढ़ावा देने के लिए आदिवासीों के प्रयासों को मानता देने के लिए अप से हर साल या दिवस मनाया जाएगा अगला सवाह है कौन सा देश अंतर राश्री ये सौर गठवंधन में शामिल होने वाला 101 सदश्य बन गया है इंडिया, UK, USA और फिर कनेडा तो जवाब है USA जिसकी राजधानी है वाशिंग्टन डीसी, प्रेसिडेंट है जो बाइडियन एंड करंसी है US डॉलर UK की राजधानी है लंडन, PM है बोरिस जॉंसन और करंसी है यूरो कनाडा की राजधानी है, उटावा, पिस्ट पी-म है, जस्टिन टूडो और करंसी है, कनाडियन डॉलर USA 101 सदश्य बना है, ISA को जॉइन करने का, इंटरनेशनल सोलर अलाइंस का ये प्रधान अंध्री मोदी नहीं, जी नहीं इसका आइडिया दिया था, और इसका मुख्याले गुड़गाओं में है पैरिस में इसके स्थापना की गई थी, और 30 November 2015 को और Ajay Mathur इसके महान इदेशक है, ठीके, तो इसको जॉइन करने वाला 101 सदश्य बन गया है साथी साथ, Dwayne Bravo ने अपने अंतरराश्टी क्रिकेट से सन्यास की घोशना कर दी है Western Deez Cricket Team के पूर्व कपतान, आपको यह बात पता होगी है, और जो नहीं पता है, वो ध्यान से जान ले कि Western Deez अपने आप में कोई country नहीं है, Western Deez जो US है अगर अमरीका के पूर्व के साइड में छोटे-छोटे आइलेंड्स हैं, जैसे कि Trinidad, Tentobago, Jamaica इन सारे जो हमारे चोटे-चोटे से आइलेंड हैं, इनको मिला के एक Western Deez Cricket Board बना है और उसके लिए यह लोग खेलते हैं, तो Trinidadian Cricketer है, Dwayne Bravo, जोने अंतरश्टी करने क्रिकेट से सन्यास ले लिया है उन्होंने सभी साथ T20 विश्रकप खेले हैं, 12, 16 और T20 में खिताब जीतने वाले Western Deez के टीम विश्टा रहे हैं 22 असनलो, 23 के औसत और 115 के स्ट्राइक क्रेट से 1245 रेंड बनाए हैं और उन्हें चुना है, 78 विकेट के उपर उन्हें लिया है तो इसका जवाब है आपका असीम चावला, असीम चावला ने Finding a Straight Line Between Twists and Turns नाम से किताब लिखी है Finding a Straight Line Between Twists and Turns नाम से किताब लिखी है आपके असीम चावला जी ने भारत के अग्रणी टाक्स वकील है, एक और जाने माने अंतराश्टी टाक्स और नीती विशे सगे हैं असीम चावला, इन्होंने Matrix Publishers द्वारा प्रकाशित अपनी नई किताब Finding a Straight Line Between Twists and Turns in an Imperfect Still Imanदार Reflections on the Indian Tracks Landscape का विमोचन क्या है, पुस्तक एक दशक में भारत के कर प्रदर्शे के रास्टी और अंतराश्टी दोनों का गहन विशलेशन प्रदान करती है इसके अलावा दो और किताबें जो जिनकी हम बात कर रहे हैं नहरू The Debate That Defined India इस नामक किताब लिखी है त्रिपुर्दमन सिंग और आदिल हुसैन ने नहरू The Debates That Defined India नामक पुस्तक के सहलेखक त्रिपुर्दमन सिंग और आदिल हुसैन है एक नई पुस्तक के पहले और सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रदान अंतरी जवाला नहरू की संसोधन वादी खोच के रूप में कारे करती है और उनकी राजनीती द्रश्टी को आकार देने में उनके समकालीन और विडोधियों की अंदेखी भूमिका की चांस करती है इसके लाबा एक और किताब है आयोध्या नेशन हुद आः टाइमस संॉर्इज ओवर अयोध्या ये सलमान खुशीत के एक नई किताब है संॉर्इज ओवर अयोध्या नामक पूर्व केंदरी मंत्री और कॉंग्रेस नेता सल्मान खुशीद जिन्होंने हाली में अध्या फैसले पर अपनी पुस्तक सन्राइज ओवर अयुद्या नेशन विडियनार टाइम्स नामक लॉंच किये है खुशीद ने कहा लोग सोचते थे कि फैसला आने में सौ सार लगेंगे फैसले के बाद लोगोंने शायद इसे पढ़े या समझे बिना रायदेने शुरू कर दिया है सुप्रीम कोड ने क्या क्यों और कैसे फैसला दिया उसके बारे में ने बात की है बाकी गलत कारणों से विवाद में भी है हाल ही में कुनेरू रामकृष्ण जी का निधन हुआ है वो किस छेतर से संबंदी थे क्रिकेट, सिनेमा, पॉलिटिक्स या फिलोसफर तो यह फिलोसफर थे कुनेरू रामकृष्ण नाम जी फिलोसफर कुनेरू रामकृष्ण जी की मृत्य हुई है, प्रसिद शिक्षाविद, शिक्षक और दार्शनिक थे, कुनेरू रामकृष्ण इनका निधन हो गया है, वह एक अंतर राश्टी इस्तर पर मानेता प्राप्त मनोवेग्यानिक थे और अमेरिका एस्थित साइकोलोजिकल एसोसियेशन और इंडियन अकेडमी ऑफ अप्लाइट साइकोलोजी के अधिक्ष के रूप में कारे किया है, उन्हें 2011 में पदमश्री से सम्मानित किया गया था, रामकृष्ण राव ने आंधर विश्विद्याले के कुलपती और APSHE क अधिक्ष के रूप में अपने कारे काल के दौरान कक्षाओं को समयदाय के साथ जोने के कई पार्ठिक्रों में सुझाल आने के महत गुड़ू मिंका नी भाई, तो इनका है, इसके अलावा ये जो हम अगली बात बात करने जा रहे हैं, ये बहुत आवश्यक है, साउथ अ इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इनके कारेकाल तक जो जो कलर्ड लोग थे यानि कि जो ब्लैक्स थे उनको वोटिंग राइट्स नहीं मिले हुए थे, तो अपर्थाइट प्रेसिदेंट जो लास्ट अपर्थाइट प्रेसिदेंट थे, F.W.D. Clark उनकी मृत्यू 85 वर्स के इसके बाद ही ब्लैक्स को राइट्स मिले थे, वोटिंग राइट्स मिले थे, इन्हें 1993 में Nelson Mandela और F.W.D. Clark को नोबल पुरसकार से समानित किया गया था, जो दक्षिन अफरिका को संस्थागत नसलबाद से दूर लोगतंत्र की उले जाने में उनके प्रयासों के लिए था, यानि कि इन्होंने ही वहाँ पे समझ लीजे, Nelson Mandela और F.W.D. Clark इन दोनों तक दक्षिन अफरिकता के राश्ट्रपती और 1994 से 1996 तक उप राश्ट्रपती थे, F.W.D. Clark श्वेत अलप शंक्यत सासन के यूग के अंतिम राश्ट्रपती थे, और Clark की सरकार ने रंगवेद विवस्ता को खत्म कर दिया और दक्षिन अफरिका में लोगतंत्र की में संसत के लिए चुने जाने से पहले F.W.D. Clark कानून का अध्यन कर रहे थे, 78 में Clark को आंतरिक मामलों में कई मंत्रियों नियोग के है, 1936 में जोहांसबर्ग में उनका जन्म हुआ था, इसके बाद में जो नेक्स्ट प्रेसिदेंट रहे वो रहे आपके नेलसन मंडेला, 1993 और इन दोनों लोगों को नोबल प्राइज मिला था, 1993 में, ठीक है, तो बाकी आप PDF में पढ़ सकते हैं इनके बारे में, तो काफी इंपोर्टेंट है, इसलिए इसको मैने तोड़ा सा डिटेल में बताए बात किये है, इनको नाम जरूरी आत रखे है, F.W.D. Clark M.B. India के brand ambassador के रूप में केसे नियुक किया गया है, Ranveer Singh, Ayushman Khurana, Deepika Padukon या Amitabh Bachchan तो CoinDCX का brand ambassador Ayushman Khurana को बनाया गया था, CoinDCX के ही brand ambassador Amitabh Bachchan भी है, साथ ही साथ चिंगारी एक एप है, और चिंगारी नाम से crypto रिलीस की गई थी, चिंगारी आप के द्वारा ही, उसके brand ambassador Salman Khan, Ranmir Singh, CoinSwitch Kuber के हैं, और Deepika Padukon Adidas की हैं, फिलाल M.B. India के brand ambassador के रूप में Amitabh Bachchan को नियुक किया गया है, Amitabh Bachchan M.B. India के brand ambassador के बने हैं, direct selling FMCG company M.B. India ने बन गये हैं, इसके लाबा, who has been appointed as the head of CISF, CISF का प्रमुख किसे नियुक किया गया है, ये news हम पहले भी दो दिन पहले पढ़ चुके हैं, श्रील वर्दन सिंग, SN Pradhan, R. Hari Kumar या अतुल करवाल, तो जवाब है इसका, श्रील वर्दन सिंग, स्रील वर्दन सिंग को CISF का प् और SN Pradhan ही पहले NDRF के Director General थे, तो यहां से इनको हटाके NCB Chief बना दिया गया है, और NDRF Director General बन गया है, अतुल करवाल, ठीक है, श्रील वर्दन सिंग को CISF का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, IPS अध्यकारी CISF के प्रमुख होंगे, ठीक है, इसके अलाबा, NCB का जो अध 24 के लिए तक के लिए, IPS अधिकारी सत्यनाराण प्रधान को प्रति नियुक्त के आदार पर Narcotics Control Bureau का महान इदेशक नियुक्त किया गया है, ठीक है, इसके अलाबा, नुवाग जोकोविक ने 37th Masters title जीत लिया है, पैरिस 2021 का, पैरिस 2021 में 37th Masters किताब जीता है, नुवाग जोक 37 Masters title है, पैरिस का ये छटा किताब है, फाइनल में जोकोविक ने डैनियल मेधवेदेव को 4-6, 3-3, 3-3 से हराया, इस जीत के साथ जोकोविक लगातार 7th साल ATP World No.1 rank पे आ गये हैं, अंतराष्टी टैनिस महासंग के अध्यक्ष है, डैविड हैगर्टी, और अंतराष्टी टैनिस महासंग मुख्याले हैं, लंदन उनाइट किंग्डम में, और इसकी स्थाफना हुई थी 1 मार्च 1913 में, ठीक है, सिंगल्स का टाइटल जीता है, नुवाग जोकोविक ने, दैनियल मेधवेदेव रनर अप रहे हैं, डबल्स लीता है, टिम पुद्स और माइकल वे रही है, दस्वी जलवायु परिवरतन प्रदर्शन सूचकांग में, भारत दस्वे स्थान पर रहा है, को COP26 के साथ साथ, जर्मन वाच दौरा जारी वैश्विक जलवायु परिवरतन प्रदर्शन सूचकांग में, भारत दस्वे स्थान पर रहा है, 2020 में भारत दस्वे स् जलवाई प्रदर्शन के दस सर्वसेश स्थान प्रदर्शन करने वाले देशों में अपना स्थान बरकरार रखा है इस भी समग रैंकिंग में शीर्स तीन स्थान पर एक बार फिर खाली है क्योंकि किसी देश में किसी ने भी CCPI में समग रूप से बहुत उच रेटिंग हसल करने के लिए पर्याप प्रदर्शन नहीं किया क्योंकि जितना उन्हें स्कोर डिसाइड किया था वो किसी गाया है तो अब यह समझ लिए चौथे पर डेन्मार्क है इंडेक्स में 43rd, Global Peace में 135, Startup Ecosystem में 20th, Global Manufacturing में 2nd, Global Innovation Index में 46th, Henle Passport 90th, Global Earn and Hunger Index 101st, Global Food Security 71st, इसके लावा कल हम ने पढ़ा था Global Drug Policy Index में इंडिया रैंक 18th भारत ने ISSF Presidents Cup जो हुआ है इसमें 5 मेडल जीते हैं भारत ने इंडिया ने इंडिया फिनिस्ट इनाउग्रल इससफ Presidents Cup with 5 मिडल इंक्लूदिंग 2 गोल जीते हैं, 2 जीते हैं, 2 जीते हैं, 2 जीते हैं, 1 ब्रॉंज जीता है इनिविटेशन अनली टूर्नामेट वाज है एट रॉकलो इन पोलैंड, पोलैंड में यह हुआ था, जिसमें टॉप 12 की शूटर जो हैं, वो हर केटेगरी में कहले था, मनु भाकर ने दो गोल्ड जीते हैं तो गोल्ड जीता है 25-meter rapid-fire pistol में mixed team competitor में Manu Bhakar ने जीता है 10-meter air pistol team competition में Manu Bhakar ने जीता है तो इन्होंने दो गोल्ड जीते हैं इसके लबाब सिल्वर में women's 25-meter pistol silver individual competition में Rani Sarnobark ने जीता है men's 10-meter air pistol individual competition में Saurabh Chaudhri ने जीता है bronze medal 10-meter air pistol में जीता है अभिशेक वर्मा ने यह गलत यहां पर translate हो गया है इसके लाबा उडिशा government ने रक्षक नामक initiative launch किया है उडिशा सरकार ने पहले उत्तरदाओं को उत्तरदाताओं को प्रशक्षित करने के लिए एक नया initiative launch किया है रक्षक नामक तो उडिशा सरकार ने 10 नामबर 2021 को रक्षक नामक अपनी तरह की पहली सडग सुरक्षा पहल किये जिसमें 300 master trainer सभी 30 जिलों में स्थानी लोगों को सडग दुरगटना सायता प्रदान करने के लिए होंगे और रक्षक के तहत दुरगटना संबाविज इस्थानों के पास लगबग 30,000 सेवकों को सडग दुरगटना के लिए प्रथम प्रतिक्रिया करता के रूप में प्रशिक्षित किया जाएगा 30,000 first respondent दुरगटना प्रथमिक सिर्षिक्षित सा और वास्पताल पूरवा घार देखवाल के लिए उन्हें जानकारी दी जाएगी ठीक है भारत में हर साल लगबग 1,500,000 लोग सडग दुरगटना से मरते हैं और 50,000, 5000 से अधिक सडग दुरगटना के शिकारत हुए है ओड़ीशा में